नवस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का जी के महात्म जी में दोस्तों आज हम याद करेंगे साहयक नदिया गंगा नदिया इनकी जो भी साहयक नदिया है वो सब हम ट्रिक से याद करेंगे बिल्कुल इजी ट्रिक है और यह आपको चुटकियों में याद हो जाएगी और सोन, गंडक, महानन्दा और गोम्ती, ये सभी नदिया है गंगा की सहायक नदिया, अब सबसे पहले बात करते हैं घागरा ने दीकी, घागरा का बन जायेगा घर, घागरा घर, और घर में आपको पता हिए हम सब गंगा जल रखते हैं, गंगा जल सबसे पुछत्र माना जाता गंगा जल रखते हैं, तो घागरा का हो जायेगा घर, और घर में लोग क्या रखते हैं, गंगा जल, अब नेक्स्ट दामोदर नदी, अब देखिए दामोदर को हम रिलेट करेंगे दमदार से, दामोदर दमदार, अब कोई पूछा जाए कि भाई भारत की सबसे दमदार गंगा नदी कोंची है, तो गंगा नदी कहेंगे न हम, भाई भारत की सबसे लंबी नदी है, गंगा नदी, और सबसे पूछतर नदी है, गंगा नदी, तो सबसे दमदार नदी कोंची हो गई, गंगा नदी हो गई न, दोस्ते एक बात नोट कर लीजिए, वैसे तो ब्रह गंगा नदी अब देखिए इसमें गंगा आ रहा है कोई प्रोब्लम नहीं होगी गंगा नदी की सायक नदी है राम गंगा नदी गंगा गंगा आ रहा है दोनों में नेच्ट है यमना नदी अब यमना नदी को एक तो बिलकुल सिंपल है कावत है ना गंगा यमना गंगा यम तो ऐसे आद रख सकते हैं या फिर दूसरा तरीका ये है यमना याने की मुन्ना और नैच्टे कोशी नदी कोशी को हम रिलेट करेंगे कोशी से और सोन नदी है उसके बाद सोन नदी को रिलेट करेंगे सोने से और उसके बाद है गंडग गंडग को रिलेट करेंगे हम ठंड से अब देखें इन चारों का ये यम्रा याने कि मुन्ना को सी कुसिस कर सोजा okay बेटा बाहर ठंड़ कै याने कि गंड़क मां अरे बेटा बाहर ठंड़क है याने कि confuse नहीं होना है ये है महाननदा और एक हमने पीछे पढ़ा था जो खंबात की खाड़ी में गिर रही थी माही नदी वो अलग थी और एक हमने पढ़ा था जो बंगाल की खाड़ी में गिर रही थी कौनची थी माहानदी माहानदी माही नदी और माहाननदा नदी ये तीनों अल दमदार नदी कौनची है गंगा अब जब गंगा दमदार नदी है तो वो माहान नदी भी हो गई ना माहाननदा याने की माहान नदी कौनची हो गई गंगा नदी हो गई वो दमदार भी है माहान भी है कौनची गंगा नदी तो माहाननदा हो गई गंगा की सहायक नेक्स्ट ह अब देखिए गौमती का हो जाएगा गौमाता गौमती गौमाता अब आपको पता है जो गाय माता है गौ है वो पवित्र होती है किसकी तरह गंगा नदी भी पवित्र है और गाय भी पवित्र है तो दोनों का अपस में हो गया ने सम्मध और घर में हम गंगा जल रखते हैं क्योंकि वो पवित्र होता है नेक्ष्ट है दामोदर नदी जो हमारी गंगा नदी है वो सबसे दमदार नदी है सबसे बड़ी नदी है तो दामोदर नदी हो गई गंगा की सायक नदी नेक्स्ट है राम गंगा इसमें गंगा आ रहा है और वहां भी गंगा है सेम है नेक्स्ट है यमना नदी कोशी नदी सोन नदी और गंडक नदी अरे मुन्ना कोशी सकर सोजा लेकिन क्यों अरे बेटा बाहर ठंडक है यानि कि गंडक नदी नेक्स्ट है महाननदा महान नदी क पिल्कुल एजी ट्रिक के साथ हमने आपको समझाने की कोशिश की है बस आप एक बार इसका रिवीजन जरूर कर लीजेगे आपको इजली याद हो जाएगी अब देखिए बात करते हैं सिंधु नदी की देखिए सिंधु नदी तीबत के पास मांद सरोवर जहिल से निकलती ह और यह भारत के जम्मु कस्मीर से होते हुई पाकिस्तान से होते हुई अरब सागर में गिर जाती है अब सिंधु की साहिक नदिया है रावी नदी, चिनाब नदी, व्यास नदी और जहिल्म नदी अब देखिए सिंधु का हम रिलेट करेंगे साधु से अब सबसे पहले है रावी नदी रावी यानि की रवी नेक्ष्ट है चिनाब नदी चिनाब यानि की चुनाव चिनाब का हम रिलेट कर रहे है चुनाव से नेक्ष्टे व्यास नदी व्यास यानि की व्यास व्यास कर देना सारे पैसे व्यास कर देना और नेक्ष्टे फिर जेलम यानि की जेलना जेलम नदी जेलना अब इसका क्या बनेगा रावी नदी रवीने चिनाब नदी चुनाव में व्यास नदी व्यास नदी व्यास कर दिय ये व्याय कर दिये और फिर भी वो चुनाव हार गया और वो ये सदमा जेल नहीं पाया जेलम नदी और वो बन गया साधू याने की सिंधू नदी है हाँ रवी चुनाव में सारे पैसे व्याय करके सदमा जेल नहीं पाया और वो बन गया साधू सिंधू नदी नेक्स्ट है तुंग भद्रा नदी ये किष्णा नदी में मिल जाती है तो ये किष्णा नदी की साहिक नदी हो गई याद कैसे रखेंगे देखे तुंग भद्रा भद्रा याने की बहद्दूर और यहां है किर्शन किर्शन भगवान आपको पता है ये बहद्दूर थे उन्होंने एक उ खाड़ी में किर्षना नदी का मोहाना है बंगाल की खाड़ी में पिछली वीडियो में आपको बताया था ने ट्रिक से बंगले में किर्षन भगवान की ब्रह्मा जी की पूजा करेंगे अब नेक्स्ट बेतवा और चंबल नदी यह दोनों नदी सायक है यम्ना नदी के और गंगा नदी कहां जाकर किर्थी है बंगाल की खाड़ी में अब देखिए बेतवा से हो जाएगा बेटा बेतवा बेटा चंबल कंबल बेटा कंबल उड़ा दे किसको मुन्ना को यम्ना मुन्ना को बेटा कंबल उड़ा दे मुन्ना को तो बेतवा और चंबल नदी किसकी सा सायक है और चंबल नदी किस सायक नदी थी यमना नदी की और यमना नदी किस की सायक नदी थी गंगा नदी की दोस्तों यह स्टेफ वाई चलती है बस आप इन्हें एक बार ध्यान से समझ लीजिए आप जिंदगी पर नहीं बूलेंगे अब देखिए बनास और शिप्रा यह चाहिए कंबल चंबल है ना यहां पर चंबल नदी चंबल नदी को हम रिलेट करें कंबल से बंदा क्या कह रहा है कि बनार सी छपाई वाला कंबल चाहिए तो बनास और शिप्रा नदी कहां मिलती है चंबल नदी में और चंबल नदी यमना में यमना नदी गंगा में गंग आप देख सकते हैं पहला किश्चन निम्ण में से कोंची नदी गंगा नदी की साहयक नदी है अप्शन डी दामोदर नदी आपको बदाया धना दामोदर दमदार नदी कोंची है गंगा नदी नेक्स्ट निम्ण में से कोंची नदी किर्षना नदी की साहयक नदी है किर्शन भगवान अप्सन बी तुंग भद्रा नदी भद्रा याने कि बहादुर है किर्शन भगवान सेशनाग को मार दिया था एक उंगली पे परवत को उठा लिया था तो बहादुर थे ना किर्शन भगवान नेक्स्ट जेलम नदी निम्ड में से किसकी साहयक नदी है अप्शन ए सिंधु नदी सिंधु याने कि साधु बन गया था बंदा कब जब वो चुनाओं में हार गया था जेल नहीं पाया जेलम नदी तो वो साधु बन गया था सिंधु नदी नेक्स्ट बनास और सिप्रा नदी किसकी सायक नदिया है अप्सन सी चंबल नदी चंबल याने की कंबल कैसा चाहिए था बनार सी छपाई वाला कंबल चाहिए था ना नेक्स्ट बेतवा और चंबल नदी किसकी सायक नदिया है अप्सन B, यमना नदी की बेतवा यानि की बेटा चंबल कंबल उड़ा दे मुन्ना को बेटा कंबल उड़ा दे मुन्ना को नेक्स्ट निम्न में से कौनची नदी गंगा नदी की सायक नदी नहीं है Option D, रावी नदी, सायक नदी नहीं है ये गंगा की रावी नदी किसकी सायक नदी है सिंधू नदी की, रवी, इलेक्शन हार गया था, चुनाव हार गया था तो सादू बन गया था, सिंधू नदी नेक्स्ट निम्ण में से कौन्छी नदी सिंधू नदी की सायक नदी नहीं है अप्शन ए गंडक नदी ये गंगा नदी की सायक नदी है बाकी तिनों सिंधू नदी की सायक नदी है नेक्स्ट गौमती नदी किस नदी की सायक नदी है अप्शन डी गंगा नदी आपको बताया था ना गौमती गोमाता पवित्र है ना और गंगा नदी वह भी पवित्र है तो गौमती नदी हो गई गंगा नदी की साहिक नदी भाईयो भेनो नमस्ते मित्रा नेक्स केशन आप सभी के लिए चैलेंज होगा मौस में घटना है वाईयो मंडल के किस मंडल में घटित होती है इसका करारा जवाब चाहिए नमस्ते जी हैलो जी मोधी जी या आप कटिन सवाल पूछ रहे हो जी लेकिन आम बाद में इसका जव जवाब और इस वीडियो के मेरे आपका कोई भी सुझाओ कोई भी चेंजमेंट कराना हो तो प्लीज आप अपने अनमुल सुझाओं में कमेंट्स बोक्स में जरूर दीजिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय इंद जय भारत